Good to go. So, uh, what's happened to camera? Yeah, hi everyone, how are you all? So today's video like uh, in previous like आज से एक दो हफ्ते पहले मैंने आपको डेटा एनालिस्ट का पाथ शेयर करा था कि मतलब क्या क्या पाथ फॉलो कर सकते हो और अगले आ, मतलब फिफ्टी डेज़ के अंदर आप एट प्रोजेक्ट्स भी बना लोगे और डेटा एनालिस्ट भी बना लोगे डेटा एनालिस्ट भी बन सकते हो ठीक है। तो मैं as a T in T C S मैं एक Data Analysis के प्रोजेक्ट पर काम कर रहा हूँ ठीक है। तो मैंने कैसे कैसे क्या क्या करा और मैंने कोई पेड सॉफ्ट मैंने पेड कोर्सेज नहीं करे ठीक है। मेरे पास आ, क्या नाम है सर्टिफिकेशंस है लेकिन वो भी फ्री में है ठीक है। मैंने कभी कोई चीज़ पेड नहीं ली। तो मैं आपको बताऊंगा कि अगर फ़िलहाल तो आप विदाउट सर्टिफिकेशन कौन कौन से फ्री कोर्सेज कर सकते हो और अगर उनका सर्टिफिकेशन लेना है तो उन चीज़ों के बारे में भी मैं इसी वीडियो के बारे में इसी वीडियो के अंदर ही बात करूँगा। तो चलिए शुरू करते हैं ठीक है। तो पहली वीडियो पे चलते हैं और अगर किसी को कोई भी चीज़ पूछनी है तो मेरे चैट विंडो पर पूछ सकता है, आ, मैं लाइव हूँ इस टाइम ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं हम प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। तो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज python फाइव डेज़ बोला था मैंने, python के लिए आपको फाइव डेज़ लगेंगे और आर के लिए। तो आपको python और आर कहाँ से पढ़नी चाहिए, कैसे पढ़नी चाहिए, उसके बारे में बात करते हैं ठीक है। तो इसका मैं लिंक मैंने सारे ये जो पूरी मैंने एक टेक्स्ट फाइल बना रखी है, ये टेक्स्ट फाइल का लिंक मैं गूगल ड्राइव पे शेयर कर दूँगा, मतलब डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे दूँगा ठीक है, कोई भी आप एक्सेस कर सकता है इसमें। तो इसके अंदर पहले लिंक पे चलते हैं कि python आपको कहाँ से पढ़नी है। तो इसको करते हैं भाई क्लिक, दो बार हो गया ठीक है। So this is the Edureka link okay. तो एडुरेका का मतलब काफ़ी सही रहता है यार, एडुरेका और सिंपली लर्न। तो मैंने काफ़ी सारे कोर्सेज एडुरेका, सिंपली लर्न और उदय सिटी और कोर्सेरा के थ्रू कर रखे हैं, तो आप यहाँ से कर सकते हैं ठीक है। python आपको यहाँ से करना है और इसके अलावा मैंने दो दो लिंक और दे रखे हैं, ये कोर्सेरा का। तो यार ये कोर्सेरा का कैसे करते हैं हम, तो कोर्सेरा के लिए ये है, वैसे तो पेड लिखा है ठीक है। अगर आप एनरोल करना चाहोगे ना तो यहाँ पर फाइनेंशियल एड भी अवेलेबल है और अगर एनरोल करते हो तो आप बस इसे ऑडिट कर सकते हो कोर्स को, मतलब आप असाइनमेंट सबमिट नहीं कर पाओगे लेकिन ऑडिट कर सकते हो। अब सपोज करो यार मुझे इसका सर्टिफिकेशन लेना, जैसे मैंने इसका सर्टिफिकेशन ले रखा, अगर आप मेरे LinkedIn पे जाओगे तो आपको इसका सर्टिफिकेशन दिख जाएगा मेरा। तो मैंने इसका सर्टिफिकेशन कैसे लिया था, तो उसके लिए मैंने क्या करा था, यहाँ पर फाइनेंशियल एड अवेलेबल थी तो यहाँ से मैंने अवेलेबल के लिए फाइनेंशियल एड लगाया और मेरे अराउंड फिफ्टीन डेज़ के अंदर मुझे फाइनेंशियल एड मिल गई थी ठीक है। आप ज़्यादा ज़्यादा चीज़ें नहीं मतलब यार बता दो यार कि मतलब थोड़ा मैं अफोर्ड नहीं कर सकता, ये सब चीज़ें बतानी होती है क्योंकि भाई उस टाइम पे कहाँ ही अफोर्ड होता था भाई, कोई जॉब नहीं कुछ नहीं, तो अपना फ्री में करनी थी सारी चीज़ें। कोई ऐसा नहीं था भाई कि हम दो तीन लाख रुपये अपग्रेड में जाके लगाए या ग्रेट लर्निंग पे। मैं उन्हें मतलब डिफेम नहीं कर रहा हूँ बट यार मैं उन्हें अपवोट जैसे कहते हैं कि उन्हें प्रमोट भी नहीं कर रहा हूँ ठीक है। तो उसका भी रीज़न है क्यों नहीं कर रहा हूँ कि यार इतनी सारी फ़ीस है, वो शायद हमें दूसरी दूसरी कंपनी के साथ हमें मर्ज करा सकते हैं, मतलब हमें वहाँ पे जॉब दिला सकते हैं, या उनके कोलेब्रेशन अच्छे हैं, ठीक है, वो बात अलग है, लेकिन अपने दम पे भी भाई हमने करा कुछ ना कुछ, <laughs> वो अलग बात है, ठीक है। तो यहाँ से python सीखनी है आपको। उसके बाद अपना अलग आता है कि यार आर कहाँ से करनी है, तो ठीक है, इसके अंदर एक और है कि python प्रोजेक्ट Data Science का, तो आप ये लिंक भी फॉलो कर सकते हो। उसके बाद हम चलते हैं आर पे। तो आर के लिए एक तो लिंक है भाई कि आप यूट्यूब से सीख रहे हो, ठीक है, तो यूट्यूब से कैसे कर सकते हो, ये आपका एक और सिंपली लर्न का कोर्स है, ठीक है, आ, और ये अराउंड सेवन आवर्स का है। तो मैंने पाँच दिन दिए हैं प्रोग्रामिंग के लिए, तो पाँच दिन में यार सात घंटे का कोर्स आराम से कर सकते हो। दिन में दो तीन घंटे लगाओ, दो तीन घंटे लगा के आप आराम से कर सकते हो। और अगर ये भी पूरा हो जाता है और उसके बाद भी आपके पास पाँच दिन के अंदर टाइम बचता है, तो क्या करो यार, कोर्सेरा पे जाओ, ठीक है, और कोर्सेरा पे जाके ये कोर्स पूरा करो, ठीक है। कोर्सेरा पे जाके ये कोर्स पूरा करोगे तो आपको आराम से ये चीज़ पूरी पूरी तरह क्लियर हो सकती है, तो कोई इशू नहीं आना चाहिए, ठीक है। और अगर किसी को कोई डाउट है तो please say in English manner. Okay, what's the time? So गुजारिश तो इंग्लिश के मैनर में आ रही है यार, लेकिन क्या कर सकते हैं भाई, आ, थोड़ा कंटेंट जो है ना, मतलब लगना चाहिए यार कि हाँ हम इंडर इन्वॉल्व हो रहे हैं किसी चीज़ के अंदर, तो यार इसलिए मैं इंग्लिश में नहीं बोलना चाह रहा हूँ, तो हिंदी में ले, लेकर चलते हैं, ठीक है। तो इसकी live chat, okay, now after this what came, let's move to another list. Now the mathematics part came. So what's the mathematics part? So in mathematics we generally follow statistics and probability. So statistics और प्रोबेबिलिटी के लिए मैंने मतलब तीन और चार सात दिन दिए हैं, और तो तीन और चार सात दिन के अंदर कैसे कैसे करना है उसके बारे में बात करते हैं। तो आपको क्या करना है कि इसका भी लिंक मैंने मैथमेटिक्स और स्टैटिस्टिक्स के लिए मैंने ना ये स्टैटिस्टिक्स बहुत अच्छे से करी थी, और कहाँ से करी थी, उदय सिटी से, ठीक है। तो आपको कहाँ क्या करना है, उदय सिटी पे जाना है। उदय सिटी पे ये पूरा फ्री कोर्स है, आपको सर्टिफिकेट नहीं मिलेगा लेकिन यार, ठीक है, सर्टिफिकेट नहीं है इसका, लेकिन ये पूरा फ्री कोर्स है, आपको फ्री में अवेलेबल हो जाएगा, फ्री में कर सकते हो। और इसके बाद आप जाओ तो यहाँ पे देखो यार, introduction to statistics, describing data, normal distribution analysis, foundation, comparing means, correlation, मतलब ये सारे टॉपिक जो मेन मेन टॉपिक हैं वो आप इजीली कर सकते हो। और इसके बाद क्या आता है, ओके फोर, ठीक है, उसके बाद चलते हैं हम अगला प्रोबेबिलिटी पे। तो प्रोबेबिलिटी पे क्या करना है, तो प्रोबेबिलिटी के लिए मैंने कोर्स डाल रखा है आपका कोर्सेरा का, ठीक है। तो कोर्सेरा पे कैसे करना है आपको, Just a minute, okay fine now. Okay यार, पंखा बंद करने की वजह से पसीना ही पसीना हो गए गर्मी में। चलो कोई नहीं, आपको आवाज़ आवाज़ क्लियर आनी चाहिए। तो उसके बाद ये प्रोबेबिलिटी का ये कोर्स पूरा करना है आपको, ये आप फ्री में कर सकते हो, वरना आप जैसे मैंने फाइनेंशियल एड का बता रखा है, आप फाइनेंशियल एड भी ले सकते हो इसके, और ईजीली आपको ये कोर्स पूरा हो जाएगा, ठीक है। तो ये वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, ठीक है, तो मतलब यार बियर करना। और अगर आपको कोई भी डाउट है तो यार लाइव चैट लाइव चल रहा है, लाइव पूछो। अगर लाइव के बाद यार ये पूरी हो जाती है तो उसके बाद आप मुझे कमेंट करो यार, मैं हर कमेंट का रिप्लाई करता हूँ। माइट भी मैं शायद आपको टेलीग्राम पर रिप्लाई ना कर पाऊँ कि यार टेलीग्राम पर बहुत ज़्यादा मैसेज आ, आ जाते हैं, तो रिप्लाई करने में बहुत परेशानी हो जाती है, तो मैं शायद वहाँ उस टाइम ना कर पाऊँ। लेकिन आप यहाँ पे मैं अगर आप मुझे यूट्यूब पे के उस पर कमेंट पर कमेंट करोगे, ठीक, comment box में, तो पक्का आपको रिप्लाई मिलेगा, ठीक है, देर सवेर लेकिन रिप्लाई मिलेगा ज़रूर आपको comment box में। अब उसके बाद यार ई डी ए पार्ट, लोग जनरली क्या करते हैं यार, ई डी ए मतलब सी एस वी से कर लिया, एक्सेल लोड कर ली, लेकिन यार सी एस वी ही कुछ नहीं है। मतलब अगर आप, अगर मैं जिस टाइम पर हूँ इस टाइम पे, मैंने क्या गलती करी थी, मैंने खाली C S V C S V करी थी, लेकिन यार जेसोन डेट, जेसोन पे काम करना आना चाहिए आपको, ए पी आई के अंदर काम करना आना चाहिए, ठीक है, क्योंकि कंपनीज सॉरी कंपनीज की ये रिक्वायरमेंट होती है कि you should know about JSON, A P I and many more things, ठीक है। तो आप यहाँ से कर सकते हो, तो C S V, JSON, A P I यहाँ पे जाइए और ये लिंक फॉलो करिए, तो आपको ये बीस बीस मिनट के कोर्स मिल जाएंगे, और मतलब बीस तीस, ठीक है।
That you
तो उसके बाद क्या करना है आपको, ओके मैंने कितना टाइम दे रखा था इसको, सी एस वी के लिए टू डेज़, जेसोन के लिए टू डेज़, फैचिंग डेटा के लिए और वेदर डेटा वन वन डे, मतलब पाँच दिन में ये चीज़ पूरी करनी थी, ठीक है। तो पाँच दिन में हमारे ये आराम से पूरी हो सकती है। चलो यार मैं थोड़े टैब कम करता हूँ आपको सही से दिखे। ओके, सो यहाँ पे देख सकते हो कि यार ये सी एस वी आप तीस मिनट में सी एस वी की चीज़ें कर सकते हो। इसके बाद यार ये चीज़ें ना यहाँ पे ख़त्म नहीं होती हैं। आपने दो तीस तीस मिनट की या चालीस चालीस मिनट की वीडियो देख ली, लेकिन आपको कम से कम दिन में आप पाँच से सात घंटे देने पड़ेंगे। अब ये वीडियो देखने के बाद खाली ये काम ख़त्म नहीं हो जाता है, आपको कैगल पे जाना है या जो कोई भी डेटा सेट आपको कहीं से मिलता है, कॉलेज से मिलता है या कहीं कुछ भी कर रहे हो, कहीं से भी मिलता है, डेटा सेट पर काम जरूर करना है। बिना डेटा सेट पर काम करे तुम्हारा यार कुछ नहीं हो पाएगा। सो कोर्स करना सफिशिएंट नहीं है, कोर्स के बाद अपनी जो सेल्फ प्रैक्टिस, कहते हैं ना जब आप ट्वेल्थ में थे तो ट्वेल्थ में आप बोर्ड के लिए आपने तैयारी करी थी, आप कॉलेज में ट्यूशन जाते थे, स्कूल में जाते थे, पढ़ते थे, उसके बाद अपनी सेल्फ स्टडी मैटर करती थी, ठीक है। तो वो सेल्फ स्टडी वैसे ही पढ़नी है यहाँ पे, अपने नोट्स बनाओ, जो बनाना है वो बनाओ। अगर आपको नोट्स देखना है तो मेरे GitHub प्रोफाइल पे जाइए, मैं लिंक डाल दूंगा अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे, वहाँ पे मेरे देखना कि मैंने किस तरीके से नोट्स बनाए अपने मशीन लर्निंग के, मैंने किस तरीके से कोर्स करे, मैंने सारे नोट्स बना रखे हैं। अगर आप मेरे LinkedIn के प्रोफाइल पीछे की चेक करोगे तो वहाँ पे भी मेरे नोट्स मिल जाएंगे, ठीक है। तो आग, अगले आगे चलते हैं, ये हो गया सी एस वी। अगला चलते हैं जेसोन। जेसोन में क्या आता है यार, जेसोन में जाते हैं तो यार हम ये दो वीडियो बना रखे हैं। ये तो पहला है कि यार जेसोन होता क्या है, ठीक है, तो जेसोन के बारे में पता लग जाएगा आपको। उसके बाद पता लगेगा यार कि आपके अगली वीडियो में जेसोन python पे काम करना है जेसोन के साथ, ठीक है, तो किस तरीके से करना है ये सभी इस वीडियो में मिल जाएगा। और अगर आपको कुछ कम लगता है तो मैसेज करिए यार, मैसेज मतलब LinkedIn पे कर सकते हो, नहीं तो यार comment box में सबसे बेस्ट है, comment box में करिए, comment box में आपको रिप्लाई पक्का मिलेगा, ठीक है। उसके बाद आते हैं एपीआई, एपीआई पे। तो एपीआई का यार ये मुझे ना, मैंने ये दो वीडियोस मैंने अभी देखी थी जब मैं यहाँ पे था कर रहा था, तो यार मुझे एपीआई का मुझे पता नहीं था, इसलिए मैंने ये एपीआई इस फ्लो चार्ट में इंक्लूड करा कि यार कम से कम आपको तो पता होना चाहिए जब आप पढ़ रहे हो।
Writing's not that easy.
तो यार ये मुझे अपना कॉलेज का एपीआई बहुत सही लगा, आप यहाँ से पढ़ सकते हो। उसके बाद जो है आपको एक और एपीआई का है जो कोड विद हैरी की है मेरे ख्याल से ये वीडियो, तो उन्होंने भी बहुत सही से समझाया यार, मतलब जो एग्जाम्पल है ना रियल लाइफ एग्जाम्पल, वो तीनों रियल लाइफ एग्जाम्पल लेकिन उन्होंने बहुत सही से समझाया था।
Guys,
आप ये एपीआई की वीडियो मतलब स्टार्ट तो कर सकते हो। इसके बाद उसके बाद क्या होता है कि यार वेदर एपीआई के साथ हमने काम करा, मतलब एक छोटा सा मिनी प्रोजेक्ट तो बना ही डाला यार, तो मिनी प्रोजेक्ट बना लोगे तो यार बहुत चीज़ें बहुत सफिशिएंट है, ठीक है। उसके बाद आते हैं हम डेटा विजुअलाइजेशन पे। तो डेटा विजुअलाइजेशन का मैंने कोर्स करा था यार कोर्सेरा से, ठीक है। और अगर आप कोर्सेरा से कोर्स नहीं कर पाते हो क्योंकि यार पेड है, ठीक है, किसी वजह से जो भी है, तो नहीं कर पाते हो तो यार फाइनेंशियल एड ले लो, नहीं तो यार फाइनेंशियल एड नहीं लेते हो तो एनरोल कर लो विदाउट पेड, ठीक है। मतलब आप असाइनमेंट नहीं दे पाओगे लेकिन यार कोर्स तो कर पाओगे पूरा। उसके बाद क्या होता है, अगर कोर्स पूरा कर लिया आपने, ठीक है, सपोज करो आपको ये करने का मन नहीं करा, तो आप क्या करोगे, कहाँ से पढ़ना चालू करोगे? कैगल पे जाओ, वहाँ पे फ्री में विजुअलाइजेशन का शायद एक टैब है, लर्निंग के अंदर विजुअलाइजेशन का टैब है, वो भी काफ़ी सही है, वहाँ से जाके पढ़ सकते हो। वहाँ पे अगर किसी की नोटबुक है तो वहाँ से नोटबुक उठाओ यार, करना चालू करो। मैं सोच रहा हूँ इस चैनल पे यार विजुअलाइजेशन की थोड़ी वीडियोस बनाऊँ, क्योंकि यार विजुअलाइजेशन मुझे लगता है मेरा भी कमज़ोर है, औरों का भी कमज़ोर होगा, तो मैं थोड़ा पढ़ूंगा, थोड़ी चीज़ें डालूंगा, तो आपको भी लगेगा कि यार किस किस तरीके से हम कुछ ग्राफ्स बना सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया विजुअलाइजेशन पार्ट। उसके बाद यार मैटप्लॉटलिब, सीबॉर्न और प्लॉटली, ये आपको अगर तीनों पढ़ना है तो ये तीनों जो लिंक है ये क्या है, मैंने शायद ये खोल दिया था शायद मैटप्लॉटलिब का, ये इनकी डॉक्यूमेंटेशन है, ठीक है। तो डॉक्यूमेंटेशन पे जाओ, डॉक्यूमेंटेशन पर तुम आराम से पढ़ सकते हो, ठीक है, कोई इशू नहीं आएगा, कुछ नहीं आएगा। तो डॉक्यूमेंटेशन मेरे ख्याल से बेस्ट है कोई भी चीज़ करने के लिए, क्योंकि यार मैंने इतनी सारी चीज़ें कर लिया, प्लॉटली, मैटप्लॉटलिब, सीबॉर्न और कुछ सीक्वल्स वगैरह भी पढ़े, तो वो सारे मैंने डॉक्यूमेंटेशन से करे, क्योंकि जब हम कुछ पढ़ते हैं या हम कुछ काम कर रहे होते हैं या कुछ प्रोजेक्ट पर काम कर रहे होते हैं ना, तो हम मेनली डॉक्यूमेंटेशन रिफर करते हैं यार। जब मैं, मैं मानता हूँ यार आपको डॉक्यूमेंटेशन रिफर नहीं कर पाओगे, क्यों यार, मतलब लगता है यार हम नहीं कर पाएंगे, हमको ऐसा लगता है यार कुछ वीडियो ट्यूटोरियल्स देख लो या कोई ब्लॉग्स देख लो तो हम वहीं से कर लेंगे, जल्दी हो जाएगा। बट ऐसा नहीं होता है रियल लाइफ में। रियल लाइफ में ना आपको डॉक्यूमेंटेशन सबसे बेस्ट लगेगी और जो सारे वो होंगे ना ब्लॉग्स वो लगेंगे यार सेकेंडरी, और प्राइमरी क्या लगेगा डॉक्यूमेंटेशन। तो थोड़ा थोड़ा पढ़ना चालू करो। मुझे लग पता है कि यार शुरू में एक दो दिन में नहीं हो पाएगा, कम से कम इसको पढ़ने के लिए अगर आप स्टार्ट करोगे तो कम से कम सात आठ दिन लग जाएंगे समझ में आने के लिए। फिर चीज़ें देखो कि आप क्या बनाना चाहते हो, वो डॉक्यूमेंटेशन में सर्च करो। डॉक्यूमेंटेशन के अंदर यार सब चीज़ें एग्जाम्पल के साथ मिलेंगी आपको, ठीक है, ये बहुत बढ़िया चीज़ है।
उसके बाद चलते हैं यार, डेटा विजुअलाइजेशन पार्ट हमारा पूरा हो गया। उसके बाद आता है वेब स्क्रैपिंग। यार वेब स्क्रैपिंग मैंने करी थी, ठीक है यार, अगर आप देखो तो डेटा विजुअलाइजेशन के लिए हमने तीन तीन दिन दिए थे, मैटप्लॉटलिब, सी वन और प्लॉटली। अब इन तीन तीन दिनों में यार मैटप्लॉटलिब का आपने थोड़ा सा पढ़ा, ठीक है, कोई कोर्स करा, अब उसका यार दो घंटे का करा होगा, लेकिन यार अगले जो तीन घंटे बचे हैं वो तीन घंटे आप अपने आप दिमाग लगाओ, अपने आप कुछ करो और कुछ मतलब या तो कैगल से कोई नोटबुक उठाओ उसे पढ़ो, कोई ब्लॉग्स पढ़ लो, ऐसे चीज़ें पढ़ना चालू करो। जब पढ़ोगे ना तब आपको पता लगेगा कि किस किस तरीके के ग्राफ बना सकते हैं हम, ठीक है। और इसके बाद आता है आपका web scraping part. Web scraping यार I P L, I M D B यार इनके मुझे लिंक तो अभी फ़िलहाल नहीं मिले, ठीक है, अब लिंक तो मिल नहीं पाए तो इस वजह से मैंने किसी और मतलब जो और बना सकते हो आप उनके लिंक डाल दिए हैं। बाकी अगर आप I P L और I am D B की नोटबुक देखना चाहते हो तो आप मेरे GitHub पे जाइए, वहाँ पे मैंने पूरी नोटबुक डाल रखी है, शायद मैंने नोट्स भी डाल रखे होंगे कि किस किस तरीके से बनाई थी, तो वहाँ पे जाके बना सकते हो। वहाँ पे जाके आपको उस वेबसाइट्स का भी लिंक मिल जाएगा, ठीक है, तो शायद वहाँ से जाके देख सकते हो आप। तो I P L और I am D B की वेबसाइट के लिए मैंने क्या करा था, एक डेटा कैंप का लिंक है, यहाँ से ब्यूटीफुल सूप के थ्रू आपको पता लग जाएगा कैसे कैसे बनाना है ब्यूटीफुल सूप और वेब स्क्रैपिंग ये सब चीज़ें, तो यहाँ से जाके पढ़िए, ठीक है। काफ़ी सही से बंदे ने एक्सप्लेन कर रखा है सारी चीज़ें, तो आप जाके अमेज़न की ये वेबसाइट इन्होंने आ, मतलब वो करी है स्क्रैप, तो पता लग जाएगा किस तरीके से इन्होंने स्क्रैप करी है, क्या क्या चीज़ें करी है, तो आपको काफ़ी सही आइडिया लग जाएगा, ठीक है। उसके बाद चलते हैं यार स्क्रेपर एपीआई पे। तो स्क्रेपर एपीआई पे क्या है, इन्होंने एक और आगे लिंक खोल लेते हैं यार, ठीक है। ओके भाई लोड हो जा जल्दी, ठीक है। Build a Python web scraper step by step using Beautiful Soup. So इन्होंने क्या करा भाई, अंडरस्टैंड पूरा मतलब एच टी एम एल का स्ट्रक्चर क्या होता है, कैसे कैसे होता है, ये सब चीज़ें यहाँ पे समझा रखी हैं, ठीक है। मैं शायद काफ़ी फास्ट बोल रहा हूँ, आपको लग रहा होगा यार ये बहुत तेज़ बोल रहा है, मतलब थोड़ा स्लो तो चल, ठीक है भाई थोड़ा स्लो चलते हैं। ओके भाई, तो बिल्ड करना है आपको वेब स्क्रैपिंग यहाँ से करनी है, स्क्रेपर एपीआई से कर सकते हो। उसके बाद आपको क्या करना है, आप डेटा क्वेस्ट की वेबसाइट पे जाइए, वहाँ से जाके थोड़ा पढ़िए, मतलब ये दो तीन लिंक फॉलो करोगे ना आपको एक आइडिया लग जाएगा कि हम कैसे वेबसाइट स्क्रैप करते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, let me close some tabs, okay first just a minute. So आप क्या करो, इंजीनियरिंग कॉलेज 360 वेबसाइट पे जाओ, ठीक है। अब जब यहाँ पे जाओगे ना तो आपको स्क्रैपिंग, वेब स्क्रैपिंग का आइडिया लग गया होगा कैसे कैसे हो रही है। तो यहाँ से क्या करो, जितने भी ये पेज पर है, सपोज करो आप जाते हो engineering and architecture engineering colleges search करते हैं, ठीक है।
सपोज करो हमने ये वेबसाइट ली, ओ यार ये वेबसाइट वर्क नहीं कर रही है क्या, कॉलेज रैंकिंग, ठीक है, college top engineering colleges in India, ठीक है, हम यहाँ जाते हैं। अब आपको क्या करना है, ये जो सारा डेटा है ना, ये वन रैंक, ये जितनी भी चीज़ें आ रही है, ठीक है, ये सारा आपको एक्सट्रैक्ट करना है, ये सारी टेबल एक्सट्रैक्ट करनी है आपको, ये सारा मतलब किसकी कितनी फ़ीस है, कितना एडमिशन है, ये सारी चीज़ आपको निकालनी है, ठीक है। तो आपको वेब मतलब ये जो वेबसाइट है ये आपको हिट करनी पड़ेगी बार बार। ये शायद इसका भी मैंने एक कोड अपना GitHub पे डाल रखा है, तो आप चाहो तो वहाँ से रिफर ले सकते हो, ठीक है। और जो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स है ना उसको मैं थोड़ी देर में अपडेट करूँगा, लाइक शाम को या रात को, तो रात तक आप थोड़ा बियर करिएगा, रात तक आपकी ये जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है, जो गिटहब विटहब सारे ये जो लिंक है ये रात तक अपडेट हो जाएंगे। अभी थोड़ा मुझे कहीं जाना है तो इस वजह से मैं अभी अपडेट नहीं कर पाऊँगा, बट फिलहाल रात तक आपको अपडेट हो जाएंगे, थोड़ा आइडिया लग जाएगा कि आपको कहाँ कहाँ से चीज़ें करनी है। और कहो तो मैं आपको लिंक तो अभी दे दूँगा, ठीक है, और बाकी GitHub का बाद में दे देंगे। उसके बाद आपको चलते हैं यार एक्सेल पे। अब एक्सेल पे यार यहाँ पे देखो ये एक प्रोजेक्ट कर चुका है इंजीनियरिंग कॉलेज का, जो मैंने आपको बताया कैसे कैसे स्क्रेप करना है। उसके बाद यार लोग पता है कहते हैं कि आपको एक्सेल वगैरह आना चाहिए और एक्सेल के अलावा आपको पावर बी आई ये सब चीज़ें आनी चाहिए। तो ये कैसे कैसे करते हैं यार, कैसे कैसे आती है, मतलब क्या क्या करना पड़ता है हमें, उसके लिए आप क्या करो, बस यार एक छोटा सा मैंने बना रखा है, छोटा सा क्या मतलब एक यूट्यूब की लिस्ट थी ट्यूटोरियल्स पॉइंट की, वो मुझे काफ़ी अच्छी, ठीक है, तो आप इसे अरे यार, ठीक है, इस इस पूरी इसको फॉलो कर सकते हैं और मतलब काफ़ी सही रहेगा।
Hello and welcome to the postgraduate program offered by.
आप अगर फॉलो करोगे आपको थोड़ा आइडिया लग जाएगा चीज़ें कैसे कैसे होती है, क्या क्या होती हैं, तो काफ़ी सही रहेगा। तो यहाँ से काफ़ी चीज़ें सीखने को मिल जाएंगी। अगर आपको यूडीमी का कोई कूपन मिल जाता है कहीं से तो यूडीमी का कर सकते हो, ठीक है। नहीं तो यार एक्सेल ऑनलाइन के ब्लॉग्स पढ़ लो, वो सब सही रहेगा। मतलब ज़्यादा इतना वो नहीं है, मतलब डिफिकल्ट पड़ेगा आपको एक्सेल सीखना। नहीं तो यार डेटा कैंप आपने कभी नाम सुना हो ना, तो डेटा कैंप के ना हर एक दो महीने बाद एक हफ्ते का Free resource चलता है, ठीक है, मतलब एक हफ्ते के लिए फ्री आप पढ़ सकते हो। तो एक हफ्ते में वो इतना पढ़ डालो कि आपको ना ऐसा लगे कि यार आगे मतलब नहीं मिलेगा, बस उस हफ्ते में कम से कम एक से दो कोर्स पूरे हो जाने चाहिए, ठीक है। और उसके बाद उसके बाद चलते हैं आगे। उसके बाद क्या है आपका एसक्यूएल। अब एसक्यूएल कहाँ से पढ़ना है आपको, तो एसक्यूएल के लिए ये रहा लिंक। सो यहाँ पे जाता है, मैंने उदय सिटी से एसक्यूएल पढ़ी थी। मतलब मैंने ना उदय सिटी को भी काफ़ी फॉलो करा है यार, उदय सिटी के ना बहुत सही कोर्सेज लगते हैं और फ्री करता है यार, क्योंकि यार इनका जगह पेड़ देखो होता है कम से कम पचास पचास साठ साठ हज़ार के होते हैं, जो कि अपने से बाहर है। तो इस वजह से मैंने ये करे हैं। और ये आपको मिल जाएगा यहाँ पे इसके सारे data cleaning, window function, sub query, term sorry temp, मतलब जितनी भी मिनिमम चीज़ है जो चाहिए Data Analysis के लिए या Data Science के लिए, वो सब आपको इस कोर्स के अंदर मिल जाएगा, वो भी फ्री, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा मेरे ख्याल से ये जो कोर्स लिया था और इसको कितना टाइम लगा था अराउंड, हमने कितना टाइम दे रखा है, क्या इतने टाइम में हो पाएगा, मैं बताता हूँ आपको। पाँच दिन, तीन दिन लगे थे मुझे शायद, दो से तीन दिन, और ये पाँच दिन दे रखे हैं, तो आप दो दिन और कुछ भी पढ़ सकते हो और कुछ भी सीख सकते हो। और उसके बाद मशीन लर्निंग एल्गोरिथम्स और ये जो प्रोजेक्ट्स थे यार, ये मैंने बनाए थे अपने कोर्सेरा का ये कोर्स करके, मशीन लर्निंग वाला, हाँ फॉलो लिंक। एंड अगर आप चाहो तो ये उदयसिटी का भी फॉलो कर सकते हो। तो अप्लाइड का एक था, ये शायद बाद में था, पहले मशीन लर्निंग वाला था। तो मशीन लर्निंग वाला कोर्स करा था, उसमें जाके मैंने कम से कम छः से सात बना लिए थे, और छः से सात फिर मैंने वो रेज्यूमे में भी डाल देते यार। जो भी छोटा सा भी तुम प्रोजेक्ट बना रहे हो ना, उसको भी आप रेज्यूमे में डालो। क्यों? क्योंकि यार रेज्यूमे में अगर कुछ रहेगा ना तो बहुत सही रहता है, मतलब बहुत चीज़ आपको आइडिया मिलता है, बहुत चीज़ें आपको मतलब सही मिलती हैं, तो आपको रेज्यूमे में भी काफ़ी चीज़ें आइडिया मिल सकता है। ओके, सो देखते हैं आप कितने, सॉरी, उसके बाद चलते हैं अपने यहाँ अप्लाइड Data Science पे। तो अप्लाइड Data Science का कोर्स कर सकते हो जैसा मैंने बताया उसी तरीके से। उसके बाद एक मैंने लिंक लास्ट में डाल रखा है उदयसिटी का, ठीक है। अब उदयसिटी को कैसे यार, वही फ्री कोर्स मैंने सारे जो डाले हैं ना यहाँ पे फ्री कोर्स मिलेंगे, कोई भी आपको पेड नहीं है, ठीक है। फ्री में करो यार, पचास दिन है, पचास दिन अपने आप को टारगेट लो। ये फोर्टी एट डेज़ का था जो भी मैंने पूरा आपको ये बना के दिखा रखा है, ये टोटल फोर्टी एट डेज़ का था, बट मैंने फिफ्टी डेज़ आपको बोला है फिर भी कि टू डेज़ यार कहीं इधर उधर चले गए या कुछ हो गया, तबीयत ख़राब हो गई, तो उसका मतलब दो दिन निकाल के अपने पचास दिन में आप ये आराम से कर सकते हो और आपको बेसिक आइडिया लग सकता है सुपरवाइज, अनसुपरवाइज, रीइंफोर्समेंट, और आपको मशीन लर्निंग एल्गोरिथम कैसे यूज़ होती है पता लग जाएगा। उसके बाद अगर आपके पचास दिन पूरे हो जाते हैं तो उसके बाद आप कंपनी में अप्लाई करना चालू कर सकते हो। और जब अप्लाई करना चालू करोगे ना यार, एक चीज़ याद रखना, आप ना ई डी ए करना नहीं छोड़ोगे, ठीक है। पचास दिन पूरे होते ही आपको ये पूरी चीज़ें पूरे होते ही आपको ई डी ए कर देना करना स्टार्ट कर देना है। क्यों? क्योंकि यार ई डी ए स्टार्ट करोगे ना तो आपका आइडिया लगेगा कि कैसे कैसे क्लीन करता हूँ। बहुत गंदा डेटा सेट उठाओ, जितना गंदा हो सकता है उतना उठाओ, क्योंकि ना यार जो टाइटैनिक और ये कार्स और ये जो आपको यहाँ पे मिलेंगे पूरे कोर्स में, ऐसा डेटा रियल लाइफ में बिल्कुल नहीं मिलता है यार। मेरा एक्सपीरियंस है, जितने गंदे डेटा पे हम काम कर रहे हैं ना भाई, मतलब हालत ख़राब हो जाती है और बहुत फास्ट काम करना पड़ता है, ठीक है। तो गंदे से गंदा डेटा उठाओ, कैगल से कहीं से भी जहाँ से भी मिले, जितना गंदा हो सके उतना गंदा डेटा उठाओ। सो आई होप यार गाइज आपको कुछ ना कुछ बेनिफिट मिला होगा इस वीडियो से, और शायद ये वीडियो थोड़ी लंबी हो गई होगी, लेकिन आपको जो भी मिला, मतलब जो भी मैंने चीज़ें बताई हैं अपने एक्सपीरियंस से बनाई बताई हैं, जो मैंने करा है और जिसके बेसिस पर मुझे आज जॉब मिली है और मैं इतने बड़े क्लाइंट के लिए कुछ ना कुछ काम कर रहा हूँ। इतने बड़े क्लाइंट मतलब इतनी बड़ी कंपनी में तो बड़े बड़े ही क्लाइंट होते हैं, ठीक है। तो उनके लिए काम कर रहा हूँ तो कुछ ना कुछ तो बात होगी, ठीक है। तो thank you guys for watching this video, I hope I might have help you. अगर आपको पसंद आई तो यार लाइक करिए, ठीक है, शेयर करिए और दोस्त और लोगों के साथ, और उनको थोड़ा थोड़ा जो भी चीज़ें चाहिए बताइए। Thank you guys for watching this video, have a nice day.